नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका Next9news में। अशोक गहलोत और sachin pilot के बीच में जो तकरार है वो लगातार इसी तरीके से बरकरार नजर आ रही है, लेकिन आज चार तारीख का दिन हो चुका है और आज शाम तक भारत जोड़ो यात्रा राहुल गांधी की राजस्थान में आती नजर आएगी। सबसे पहले भारत जोड़ो यात्रा को जानकारी दे देते हैं कि आखिरकार कहाँ से यात्रा आएगी और क्या कुछ देखने को मिलेगा। तो कहा जा रहा है अभी तो कि वसुंधरा राजे का गढ़ जो झालावाड़ माना जाता है, जहाँ पर सीमा है, वहां से शुरुआत करेंगे राहुल गांधी। तो क्या कुछ देखने को मिलेगा, क्या यात्रा को रोक दिया जाएगा, क्या वसुंधरा राजे यहाँ पर कटाक्ष करते नजर आएगी, ये सवाल उठ रहे हैं। तो ये मुद्दा तो रहा अलग, लेकिन दूसरा मुद्दा यहाँ पर सामने आता है कि अब sachin pilot का परिवार भी शांत बैठने वाला नहीं है, क्योंकि अगर मैं थोड़ा सा मुद्दा यहाँ पर उत्तर प्रदेश से जोड़ूं और बाकी जगहों से जोड़ूं तो यहाँ पर अगर पिता पर बात आती है तो बेटा भी सामने आता नजर आता है। तो वहीं पर राजस्थान में जिस तरीके से अशोक गहलोत बार बार टिप्पणियां कर देते हैं sachin pilot को लेकर, यहाँ तक कि उन्होंने गद्दार भी कह दिया था, तो यहाँ पर उनके समर्थकों का तो गुस्सा फूटता ही नजर आया, लेकिन अब यहाँ पर sachin pilot के बेटे आरन पायलट का भी गुस्सा साफ दिखाई दिया। उन्होंने ट्वीट कर यहाँ पर लिखा है फोटो के साथ, जो राहुल गांधी के साथ sachin pilot की फोटो, उसके साथ लिखा आरंभ है प्रचंड, यानी कि यहाँ पर अब क्या होने वाला है आने वाले टाइम में राजस्थान में, इस सारी बातों को कहीं ना कहीं एक शॉर्ट तरीके से उनके बेटे आरन ने यहाँ पर साफ तौर पर लिख दिया है कि यहाँ पर जल्द ही एक बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। बात लगातार की जा रही है मुख्यमंत्री पद को लेकर, तो मुख्यमंत्री पद के लिए sachin pilot ने कह दिया कि अभी तो मुख्यमंत्री नहीं बदला जा सकता, लेकिन हाँ दो हज़ार तेईस में कुछ अच्छा फैसला ले सकते हैं राहुल गांधी, यहाँ पर आला कमान सोनिया गांधी, आला कमान mallikarjunkharge. लेकिन जिस तरीके से अब परिवार का आक्रोश, यहाँ पर समर्थकों का आक्रोश कहीं ना कहीं गहलोत के लिए नजर आ रहा है, तो गहलोत को अपना सीएम पद ऐसा ना हो कि समय से पहले ही छोड़ना पड़े, ये सारी बातें लगातार यहाँ पर कही जा रही है। क्योंकि देखा जाए पच्चीस सितंबर का वो दिन जो लगातार सुर्खियों में बना रहता है, वो दिन अभी भी लोगों को याद है कि किस तरीके से विधायकों ने यहाँ पर बगावत की थी और विधायक यहाँ पर साफ तौर पे अब वही विधायक sachin pilot का साथ देते नजर आ रहे हैं। तो सवाल मेरा आप लोगों से यही है कि पहले तो sachin pilot यहाँ पर थे, अब उनके बेटे आरन पायलट भी लगातार हमलावर होते नजर आ रहे हैं अशोक गहलोत पर, तो क्या अशोक गहलोत अब इन सारी बातों से परेशान होकर खुद ही सीएम पद छोड़ देंगे, कोई बड़ा फैसला लेते नजर आएंगे या फिर नहीं? अपनी राय जरूर दीजिएगा और बाकी इसी खबरों के लिए देखते रहिए Next9news।